नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं live cities. देखिए, मेयर डिप्टी मेयर के चुनाव की रणभेरी बज गई है और आपको हम एक एक नगर निगम के बारे में बता रहे हैं, कौन कहां तैयारी कर रहा है, किनकी तैयारी धराशायी हो गई और अब कौन मैदान में आने वाला है, मतलब कौन अपने को दांव पर लगा रहा है, कौन सबसे अधिक खर्च कर रहा है, क्योंकि इस बार चुनाव में पैसा बहुत बहेगा। यह पहली बार हो रहा है कि नगर निगम के मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव सीधे जनता करने जा रही है। मतलब वार्ड पार्षदों की खरीद फरोख्त इस बार नहीं चलेगी, इस बार जनता की मर्जी चलेगी। तो नगर निगम के चुनाव का हर अपडेट आपको live cities बताएगा। अब इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मुंगेर नगर निगम की। मुंगेर में क्या होगा, कौन लड़ेगा चुनाव। देखिए, मुंगेर में मेयर और डिप्टी मेयर दोनों जो पद हैं वो अनारक्षित हैं। मतलब कोई भी किसी भी जाति का व्यक्ति या फिर औरत चुनाव लड़ सकते हैं, लड़ सकती हैं। तो है क्या सीन, क्या है? मुंगेर महत्वपूर्ण है, आपको मालूम है। जे डी यू के नेशनल प्रेसिडेंट राजीव रंजन सिंह उर्फ Lalan Singh मुंगेर के एम पी हैं। तो देखिए, खबर ये है, मुंगेर में हमने कई साथियों से बात की, अपने संवाददाता से बात की, मुंगेर के जर्नलिस्ट सुनील जख्मी से बात की, तो जानकारी ये मिल रही है कि कुमकुम देवी का चुनाव लड़ना तो तय है। वह पहले मेयर भी रही हैं, जे डी यू से जुड़ी हुई हैं और जब कभी नगरपालिका तब भी कुमकुम देवी की शुरुआत वहीं से हुई थी। कुमकुम देवी चुनाव लड़ेगी। देखिए, रूमा राज जो मेयर थी अभी, रूमा राज चुनाव लड़ने की तैयारी की हुई है, लेकिन लगता है मुंगेर में इस बात की उम्मीद पहले से थी कि सीट अनारक्षित होगी, तो इस बार रूमा राज की जगह पर चुनाव मैदान में आपको सुबोध वर्मा दिख सकते हैं। सुबोध वर्मा इनके पति हैं और अच्छे पैसे वाले हैं, हिंदुस्तान पेट्रोलियम की गैस एजेंसी है और ये अपने को प्रचारित भी करते हैं, मुंगेर का नेता मुंगेर का बेटा। तो होर्डिंग पोस्टर काफ़ी सटा था और काफ़ी सटा हुआ भी है, इसलिए हम कह रहे हैं कि सुबोध वर्मा की उम्मीद ज़्यादा दिख रही है, क्योंकि जो पोस्टर लगाए गए इस बार सुबोध वर्मा की तस्वीर बड़ी और रूमा राज की तस्वीर छोटी थी। ये दो बार और भी पहले चुनाव लड़े हैं, दूसरे चुनाव इन्होंने लड़ा है दो बार, तो ये चुनाव होगा। अब देखिए, एक सुल्तानगंज में सी ओ साहब हैं जिनका नाम है शंभू शरण राय।
शायद ये रिटायर्ड होने वाले हैं, तो इन्होंने अपनी पत्नी रश्मि देवी को भी आगे कर रखा है। लेकिन जो चुनाव का परिदृश्य है, चुनाव में जितना खर्चा है और मुंगेर का जो मिजाज है, उसके मिजाज से यह अंतिम निर्णय लेते हैं कि नहीं लेते हैं, नामांकन का पर्चा भरवाते हैं कि नहीं भरवाते हैं, यह बात देखनी होगी। लेकिन जब हम मुंगेर की चर्चा कर रहे हैं तो इस बात को भी समझिए कि मुंगेर में नगर निगम का मेयर बनने को जो सबसे बड़ी तैयारी कर रहे थे वे थे अरुण यादव, बी जे पी वाले। तो पता नहीं क्या हुआ, खूब पैसा भी बहाया था, हर वार्ड में जा रहे थे, लोगों से मिल रहे थे। वे यह भी जानते थे कि कहीं महिला के लिए सीट आरक्षित हो गई तो अपनी पत्नी प्रियंका कुमारी को चुनाव लड़ा देंगे। लेकिन एक ऐसा हादसा हुआ, गोली चली और दोनों की मौत हो गई। ये सुसाइड था। तो इस तरीके से उनकी उम्मीदवारी जो अरुण यादव और प्रियंका कुमारी की थी वो तो खत्म हो चुकी है। देखिए, बीच में चर्चा हुई ए के सैंतालीस वाले रिजवी की, जिसका नाम ए के सैंतालीस में आया था कि वह भी चुनाव लड़ सकता है, लेकिन अब चर्चा खामोश है। लेकिन एक कृष्णानंद यादव, देखिए अब तो कहने को समाज सुधारक हैं, अपने को समाज सेवी कहते हैं, लेकिन किसी ज़माने में कृष्णानंद यादव का नाम बहुत ही मोस्ट वांटेड वाली श्रेणी में था। कई तरीके की चर्चाएं होती थी, तस्वीर से लेकर सब कुछ। तो कृष्णानंद यादव ने जब अपनी राह बदली और अपने को आगे किया दूसरे कामों में, तो इनकी पत्नी साधना देवी, जो लोजपा से चुनाव भी लड़ी हैं, तो साधना देवी के बारे में यह कहा जाता है कृष्णानंद यादव की पत्नी ये बहुत बोल्ड हैं, अच्छा बोलती भी हैं। तो साधना देवी तो पहले जिला परिषद का चुनाव जीती और बाद में आपको मालूम है जिला परिषद का अध्यक्ष बनने के लिए सब कुछ लगाना पड़ता है, धन बल सब कुछ। तो साधना देवी जिला परिषद की अध्यक्ष भी बन गई। लेकिन जब मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव की चर्चा शुरू हुई है तो कहा यह जा रहा है कि कृष्णानंद यादव और साधना देवी अपनी बेटी संध्या यादव को मेयर का चुनाव लड़ाना चाहते हैं और इसके लिए सब तैयारी चल रही है। देखना होगा संभव होता है कि नहीं होता है। देखिए, सागर यादव एक और नाम है, ये कभी पुलिस में थे, पुलिस मेंस एसोसिएशन में भी थे। सागर एसोसिएट्स नाम से इनकी कंपनी है, अब सब कुछ इनके पास है। बेटे की सड़क दुर्घटना में एक मौत हो गई थी। तो सागर यादव की भाबू कभी नगर पालिका की चेयरमैन हुआ करती थी। तो अब यह खबर आ रही कि सागर यादव को लग रहा है यह चुनाव हम भी लड़ सकते हैं, मेरी स्थिति ठीक रह सकती है। देखिए, एक शाहीन रजा है उर्फ चिंटू, वो उनकी पत्नी है मुमताज नाज। इन्होंने पिछले दफे भी मेयर बनने की कोशिश की थी लेकिन सफलता नहीं मिली थी। इनकी सास भी पहले जिला परिषद में रही हैं। तो मुमताज नाज या शाहीन रजा चुनाव लड़ सकते हैं, यह बात वहां से आ रही है। जफर अहमद हैं, राजद में आ रहे हैं, इनके बारे में भी चर्चा है। एक फैसल अहमद रूमी है, ये वार्ड पार्षद थे पहले। और देखिए एक मोनिका पासवान हैं जिनके पति का नाम निशांत कुमार पासवान है, उनके बारे में भी चर्चा चल रही है। और एक मोहम्मद आमिर उर्फ इस्लाम है। देखिए दोनों पैरों से दिव्यांग हैं। मुंगेर में लोग इन्हें रात का सेंटा कहते हैं। ये ट्राईसाइकिल से चलते हैं और रात में ऐसे लोगों को खोजते रहते हैं जो भूखे हैं, प्यासे हैं, उनके लिए भोजन का बंदोबस्त करते हैं, उनके लिए जिनके शरीर पर कपड़े नहीं हैं कहीं से मांग कर लाते हैं और देते हैं। तो ये सारे नाम चल रहे हैं। इस बार का चुनाव बहुत ही खर्चीला होना है, तो हम आपको बताते रहेंगे क्या अपडेट है और आप बने रहिए लाइव सिटी के साथ। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल लाइव सिटी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा और यदि इस वीडियो को आप Facebook पेज के माध्यम से देखें तो पेज को लाइक कीजिएगा, ट्विटर पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।